दोस्तों, आज की कहानी है सासुमा आप मेरा क्या ध्यान रखेगी, मुझे ही आपका ध्यान रखना पड़ेगा। दोस्तों, कहानी शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल को subscribe नहीं किया हो तो कर लीजिए ताकि आपके पास पहुंचे हर नया वीडियो। शाम के वक्त पार्क में जहां सभी औरतें अपनी अपनी बहुओं की शिकायतें कर रही थी, वहीं कमला जी बोली, अरे बहन जी, आजकल की बहुओं के बड़े नखरे होते, हमने भी चार बच्चे पैदा किए, हम कौन सी एक्सरसाइज करते थे, घर के काम काज से हमारी एक्सरसाइज हो जाती थी। बताओ, जिस दिन मेरा बेटा पैदा हुआ उसके दो दिन पहले तक मैं झाड़ू पोछा कर रही थी, काम ना करना पड़े इस वजह से ही आँख और नाक बंद करके बैठ जाती हैं और कहती हैं हम योगा कर रहे। वहीं विमला जी बोली, सही बोलती हैं आप, मैं भी अपनी बहू को कितना समझाती थी, दूध और घी खाया करो, घर के काम किया करो, कुछ भी दिक्कत नहीं होगी, पर नहीं हमारी कौन सुनता। कहती थी फैट बढ़ जाएगा, बच्चे होने के पहले योगा करती थी, अब न जाने कौन सा जुबा क्लास करती हैं, फालतू में मेरे बेटे के पैसे बर्बाद करती हैं। तभी वहाँ सुनीला जी आई और बोली, क्या आप दोनों ये बात जानती हैं कि पहले के ज़माने में खाना पीना शुद्ध हुआ करता था, आज के ज़माने में खाद्य पदार्थों में कितनी मिलावट होने लगी है। आज की औरतें अगर अपने शरीर और स्वास्थ्य का ध्यान खुद रखती हैं तो इसमें क्या बुराई है। कमला जी बोली, बहन जी ये तो पैसे की बर्बादी है, अरे जो एक्सरसाइज घर के काम काज में किए जा सकती उसके लिए अलग से पैसे खर्च करने की क्या ज़रूरत है, हमारा शरीर तो कभी ना फैला, ये घर के काम नहीं करती हैं तो इनका शरीर क्या फैलेगा। इतना कहकर सब हंसने लगी। सुनीला जी बोली, आजकल डॉक्टर भी कहते हैं कि गर्भवती महिलाओं को भी एक्सरसाइज करनी चाहिए, आज इनके पास फुर्सत कहाँ है और हम कौन सा नौकरी करते थे। आजकल की महिलाएं घर और बाहर दोनों को संभालती हैं, अपने स्वास्थ्य पर ध्यान रखना तो इनकी खुद की जिम्मेदारी, और अगर वो ऐसा करती हैं तो इसमें हमें खुश होना चाहिए। बातें ख़त्म हुई, शाम की सभा समाप्त हुई और सभी अपने अपने घर चली गई। कमला जी जब घर आई तो रसोइये से बोली, चाय और बिस्किट दे दो, आज लगता है बारिश होगी तो थोड़े पकोड़े भी बनाना, बहुत दिन हो गए खाए हुए। कमला जी की बहू रश्मि बोली, मम्मी जी आपको डॉक्टर ने तले भुने खाने के लिए मना किया, आप अपना ध्यान नहीं रखती और आपको कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम है, आप पकोड़े खाएगी और ये क्या इतने ड्राई फ्रूट्स लेकर बैठी, आपको पता है सिर्फ ड्राई फ्रूट्स खाने से सेहत अच्छी नहीं होती है। कमला जी बोली, हाय हाय बहू, मैं तो तुम्हारी देखभाल के लिए आई हूँ, तुम तो खाती पीती हो नहीं, सभी चीज़ों में कीड़े लग जाएंगे, मैं सोची मैं ही ख़त्म कर दूँ, तुम ये आँख नाक बंद करके आखिर करती क्या हो। ये सब मत करो, मैं कहती हूँ थोड़े बहुत काम कर लिया करो, कुछ वैसे बच जाएंगे। इतना बोलते बोलते कमला जी की सांसें फूलने लगी। रश्मि बोली, देखा दो शब्द बोलती और आपकी सांसें फूल गई, कितनी बार कही हूँ अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिए, थोड़ा योगा भी कर लीजिए, परंतु नहीं, आप तो खाने पीने का भी ध्यान नहीं रखती। मम्मी जी इस हालत में आप मेरा ध्यान क्या रखेगी, मुझे आपका ध्यान रखना पड़ेगा। अगले दिन रश्मि सुबह जाकर लाफ्टर क्लास, जहां योगा के साथ साथ वृद्ध लोगों को सुबह हंसाया जाता था, वहां जाकर अपनी सास का दाखिला करवा दिया और पर्ची उनके हाथ में पकड़ा दी। वो बोली, बहू ये तो पैसे की बर्बादी हुई, घर में नया सदस्य आने वाला, दो चार पैसे जोड़ने चाहिए और तुम खर्चे पर खर्चा करी। मैं बिल्कुल समझती हूँ, अरे मेरी उम्र होगी इसलिए डॉक्टर इतनी दवाइयाँ लिख देते हैं। रश्मि का पति विपिन बोला, माँ अगर वो आपके स्वास्थ्य के लिए चिंतित है तो आपको खुश होना चाहिए और वहाँ जाएगी तो कुछ नई सहेलियाँ भी मिलेगी। कमला जी बोली, तुम्हारे पास फालतू के पैसे हो गए जो इतने खर्चे कर रहे हो, घर में काम काज वाली और रसोई काम करते, अगर बहू ये काम कर लेती तो चार पैसे बच जाते, लेकिन नहीं, तुम लोगों को तो मेरी बात खलती है। रश्मि मुस्कुराकर बोली, मम्मी जी आपको स्वस्थ रखने की जिम्मेदारी अब मेरी है, अगर आपको अपने बेटे और इस घर का पैसा बचाना है तो स्वास्थ्य पर ध्यान दीजिए। नौकर चाकर हमारी सुविधा के लिए होते, अस्पताल और डॉक्टरों में जाकर जो पैसे खर्च करते हैं वो होते फालतू पैसे की खर्च, तो क्यों ना हम अपने स्वास्थ्य पर ध्यान रखिए ताकि डॉक्टर और अस्पताल का चक्कर ही ना लगाना पड़े। क्या क्या कहती हैं। अगले दिन जब रश्मि अपने साथ उन्हें ले जा रही थी तो वो बोली, देखो बहू अपने साथ तुम्हें जो करना है तुम करो, क्योंकि मेरी बात तो तुम सुनोगी नहीं। अब इस बुढ़ापे में मुझे मर्दों के बीच में बैठकर योगा करवाओगी, लोग मुझ पर हंसेंगे, ये मुझसे ना होगा। रश्मि बोली, आप जिद मत कीजिए, ऐसा ना हो कि मुझे आपके लिए कठोर कदम उठाने पड़े। वहीं पास में भी अपना योगा क्लास करूंगी, फिर आपको अपने साथ लेकर आऊंगी। आपकी इन दवाइयों को मैं आपसे दूर करके रखूंगी। ये सलवार कुर्ता निकाल दी हुई, इसे पहन लीजिए और चलिए। कमला जी बोली, बताओ इस उम्र में मुझे सूट सलवार पहनाओगी, दुनिया देखेगी तो क्या कहेगी। बेटा हंस कर बोला, माँ आपकी दुनिया हमसे, जब हमें कोई तकलीफ नहीं तो दुनिया वालों को क्या मतलब है। आप स्वस्थ रहिए, हमारे लिए ज़्यादा ज़रूरी है। आपको अपने पोते पोतियों की शादी देखनी है कि नहीं? कमला जी ने हाँ में सर हिलाया। बेटा बोला, तो बस शुरू हो जाइए और अपनी बहू के साथ आप भी अपने स्वास्थ्य पर ध्यान दीजिए। ना चाहते हुए भी कमला जी को रश्मि के साथ योगा क्लास जाना ही पड़ा। रश्मि का ध्यान रखने के चक्कर में वो उनके साथ घर में भी बैठकर योगा करती थी। उन्हें अपने स्वास्थ्य में बदलाव नजर आने लगा, वो अच्छा महसूस करने लगी और धीरे धीरे उनकी दवाइयाँ भी कम होने लगी। एक रोज़ कमला जी की पुरानी सहेली विमला मिली। वो बोली, क्या बात है कमला जी, आपको भी दुनिया की हवा लग गई, साड़ी से सूट सलवार पर उतर गई, हमारा साथ तो छोड़ ही दिया, बहू की पार्टी में शामिल हो गई। वो मुस्कुराकर बोली, एक बात तो आपको माननी पड़ेगी, दुनिया में अपनों से ज़्यादा हमारा कोई ख्याल और चिंता नहीं कर सकता। जहाँ मैं पूरे दिन इधर उधर की बातें किया करती थी और इतनी दवाइयाँ खाती थी, आज बहू के दिखाए रास्ते पर ना मुझे दवाइयाँ खानी पड़ती, ना मुझ पर उस उसने पैसे खर्च हो, होते और देखिए पहले से मेरा स्वास्थ्य भी कितना अच्छा। कमला जी की सारी बातें सुनने के बाद सभी महिला उनसे बहुत प्रेरित हुई। घर आकर कमला जी रश्मि से बोली, बहू पहले ज़माने में हम पूरे दिन घर में रहा करते थे, घर के काम में हमारी पूरी एक्सरसाइज हो जाती थी। आज के ज़माने में तुम औरतों पर कोई जिम्मेदारी आ गई और तुम्हें वक्त भी नहीं मिलता। अपने स्वास्थ्य के लिए कुछ घंटे अगर निकाले जाए और नए तरीके सीखे जाए तो इसमें कोई बुराई नहीं है। समय बीता जा रहा था, रश्मि की डिलीवरी का टाइम पास आ रहा था। एक रोज़ सास बहू डॉक्टर के पास गई। डॉक्टर ने चेक करके बताया, आपकी बहू और बच्चा बिल्कुल स्वस्थ हैं। अब जिसकी दादी इतनी फिट रहेगी उसे क्या परेशानी हो सकती है। कमला जी को अपनी तारीफ सुनकर बड़ा ही अच्छा लगा। अब तो रश्मि अगर अपने खाने पीने में ढिलाई करती तो कमला जी उसे टोकती, बहू डॉक्टर और दवाइयों पर खर्चा नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखा करो। मैं तुम्हारा और तुम हम सबके स्वास्थ्य का ध्यान रखो। इतना सुनती रश्मि का पूरा परिवार हंसने लगा। कमला जी को भी समझ में आ गया, नए जमाने में अगर मिलावटी खाद्य पदार्थों से अगर खुद को बचाना है तो अपने स्वास्थ्य पर अलग से ध्यान देना पड़ेगा। वो अपने आसपास की औरतों को भी इस बात के लिए प्रेरित करती थी और हर सुबह शाम सबके साथ मिलकर पार्क में योगा का अभ्यास करती थी। दोस्तों, जरूरी नहीं है कि हम अपने छोटे से कुछ अच्छी बातों के ज्ञान को ग्रहण नहीं कर सकते। कभी कभी हमारे छोटे भी बहुत ज्ञान की बातें सिखा जाते हैं। अगर आज के ज़माने में अपने स्वास्थ्य को अच्छा रखना है तो पुरानी बातों को छोड़कर हमें खुद के लिए सोचना ही पड़ेगा।